हेलो गाइस जब भी हमारे बड़े पार्टी होती है तो हम बैलून तो बहुत इजीली फुला लेते हैं पम से जैसे कि मैं फुला रहा हूँ मगर जब इनको बांदने की बारी आती है ना तो हवा निकल जाती है क्योंकि इनको बांदना बहुत ही टिपिकल होता है चलिए कोशिश करते हैं बांदने की मगर यह बांदना इतना भी मुश्किल नहीं है आज मैं आपको बतागो किस ट्रिक्स जिससे आपको जितने बैलून बांदने हो 50, 100, 200, 500 आपकी उंगलिया बिल्कुल भी दर्द नहीं करेगी तो चलिए बांदने हैं अपने बालून्स को जब भी आपको बालून्स बांदना है सिंपल हमें लेफ्ट हैंड की चार उंगलियों का इस्तामाल करना है और राइट हैंड की सिरिफ तीन उंगलियों का तो चलिए टाय करते हैं अपने बैलून को सबसे पहले जरा में अपने बैलून को फुला लेता हूँ फटा फट से ये मेरा बैलून फूल चुका है अब इसको बानने के लिए हमें सबसे पहले ये तीन उंगलियों की जरुवात है दो उंगलियों और एक अंगुठा मैंने अपने बैलून को यहां पकड़ लिया अब मैं इसको इस अपने उंगली की मदद से यहां पे लेकिया हूँगा और इससे इसको यहां पे दबा अब आपको यह दिखे दे इसको मैंने यहां लेकिच के लाया और यह दो उंगलियों के बीच में दबा दिया और इसको उठा के मैं यहां पे छोदू तो यह तरु का बलून बानने का अब आप चाहते हैं कि मेरी उंगलियों में बिल्कुल भी दर नहीं होना चीए तो यह आता है बलून टाइट टूल जो आपको अमेजॉन पे मिल जाएगा यह आपको मिलेगा 8200 रुपीज का इसको कैसे लगाते हैं सबसे पहले जो आपकी लास्ट थ्री उंगलिये उनको अब हतेली सिधा करिए और यह जो आपको दिख रहा है होल गड़ा टाइप का इसको उस तरफ रखिए आप इसको ऐसे लगा लीजिए यह आपने लगा लिया जब आप उंगली मोडेंगे तो यह चीज आपके अंदर आएगी दिख रहा है आपको यह चलिए तो आप बाप पर लपेट के और यह इसके अंदर से बाहर लिया हुँगा यह देखिए और मैं इसको फिर्च हूँआ बस और यह मेरा बलून बंद गया बहुत एजी बलून मांना एक और बलून के दिखाता हूं आपको मैं यह देख यह बलून है यह मैंने बलून को उपर रखा यह कितना असान है चाहे तो आप ये टाइट टूल का भी इस्तिमाल कर सकते हैं तो अभी तक के लिए इतना ही stay safe and keep watching